रूस अपने दुश्मन यूक्रेन पर ताबर तोड हमले कर रहा है और उसके महत्वपोर्ण इलाकों को अपने कबजे में लेता जा रहा है यूक्रेन की इस हालत के लिए सबसे बड़े दोशी उसके सहयोगी है इसलिए कि अमेरिका जैसे सहयोगीों ने यूक्रेन की मदद तो की लेकिन तब की जब वो रूसी हमलों से काफी ज़्यादा जुलस चुका था दरसल यूक्रेन रूसी हमलों का जवाब देने के लिए पूरी तरह से अपने पश्चनी और नेटो सहयोगीों पनिर भन था और जब इनसे मिले हतियार खत्म हो गए तो यूक्रेन और उसके राष्टपती ब्लादमिर जैलेंस्की और सैनिक बार बार सहयोगीों से सैन हतियार की मांग करते रहे लेकिन अलग-अलग कारणों का हवाला देते हुए किसी ने भी उनकी मदद नहीं की अब जैलेंस्की ने एक इंटरव्यू में यूक्रेन के खारवो इलाके में रूसी कबजे को रोकने में विफल रहने पर पूरी दुनिया पर दोश मर दिया है और उने ये भी कहा कि स्थिती को बदलने के लिए सभी को यूक्रेन की मदद करनी चाहिए जैलेंस्की का ये बयान तब आया है जब रूसी सेना ने पिछले हक्ते यूक्रेन के दूसरे सबसे बड़े शहर के पास कई वस्तियों पर कबजा कर लिया है यूक्रेनी अधिकारें ने सुईकार किया कि अब हालात बहुती कटिद है और यूक्रेन के साथ एक स्थिती ये भी है याब उसके पास सैनिक बहुत कम बचे है हत्यारों की कमी से लड़ते हुए उसके कई सैनिक अब तक मारे जा चुके है जलेस्की से जब पूछा गया कि क्या वो यूक्रेन की विफलता के लिए अमेरिका की गल्ती मानते हैं उन्होंने कहा थी ये दुनिया की गल्ती है इसके साथ ही उन्होंने अंतराष्टी समुदाए पर यूक्रेन में पुतिल को कबजा करने का मौटा देने का भी आरोप लगाया उन्होंने कहा कि युक्रेन खार्पों को खोना बरदाश नहीं कर सकता और देश के उत्तरपुर में महत्तपूर शहर पर कब्जा करने के लिए दुनिया युक्रेन की मदद कर सकती है जलेंस्की ने कहा कि उन्हें सिर्फ दो पैट्रियट मिसाल सिस्टम की ज़र्वत है उन्हें कहा कि अगर उनके पास दो पैट्रियट सिस्टम आ जाए तो रूस खार्पों पर कबजा नहीं कर पाएगा हाली में अमेरिका की तरफ से युक्रेन को दिये गए सायता पैकेज के बारे में जलेंस्की ने कहा कि ये वास्तों में उनके देश तक नहीं पहुंच रही है उसे युक्रेन को देने की जगर अमेरिकी कारखानों में और अमेरिकी नौकरियां पैदा करने में खर्च किया जा रहा है इस बीच अमेरिकी विदेश मंतरी एंटिमी विलिकन ने युक्रेन का दौरा किया और युक्रेन को आर्शवासन दिया कि अमेरिका युक्रेन के लिए अर्गो डॉलर के Patriot Air Defense System के लिए प्रियास कर रहा है हाला कि रूस का कहना है कि युक्रेन को भले ही कितने भी बश्रिमी हतियार दे दिये जाए लेकिन उससे कुछ भी बदलने वाला नहीं है उसने ये भी चेतावनी दी कि युक्रेन को हतियार के सब्लाई जारी रखने से सिर्फ रक्त पात ही बढ़ेगा और इससे सीदे रूस और नेटों के बीच टक्राव का खत्रा बढ़ जाएगा इस पूरे मामले में समझने वाली बात ये है कि रूस बार बार ये कहता है उसी हमलों का जवाब देने की एक शमता नहीं थी ऐसे समय में युद्ध रोका जा सकता था लेकिन शायद ये युद्ध जैसा दिख रहा है वैसा है जै इस युद्ध में आमने सामने तो रूस और युक्रेन लड़ते दिख रहे हैं लेकिन पीचे से इस युद्ध को कोई और लड़ रहा है यही वज़ाए कि दो साल से भी अधिक समय से चल रहा ये युद्ध अभी तक खत्म नहीं हुआ बलकि और ज्यादा बढ़ता जा रहा है अबलकिन दो सुक्वाए कि अधिक अधिक झाल करेंज बलकिन अधिक की समयी टे चाल को बड़ बलकिन प्सक्ता है अधिक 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 चैजिए